पिलावुल्लकंडी तेक्केपरम्बिल ऊषा पीटी उषा एक पूरी दुनिया से मान्य भारतीय ट्रैक और फ़ील्ड एथलीट हैं। उनका जन्म सत्ताईस जून उन्नीस सौ चौंसठ को Kerala के कोझिकोड जिले के एक छोटे से गांव Koothali में हुआ था। उनका बचपन payyoli में बीता, जहां उन्होंने खेलों के प्रति अपनी प्रेम और पैशन को बढ़ाया। उषा का उद्घाटन बड़ी रैंकिंग के प्रतियोगिता समारोह में उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ, जहां भारतीय athletics coach O M Nambiar ने उन्हें देखा। उनके साथी कोच ने इस समारोह के बाद उनके साथ काम करने का निर्णय लिया और इससे उषा का खेलों में करियर शुरू हुआ। उषा के त्वरित प्रदर्शन ने खिलाड़ियों को हैरान किया और उन्होंने उन्नीस सौ अठहत्तर में Kollam में आयोजित इंटरस्टेट मीट में एक सौ मीटर, दो सौ मीटर, साठ मीटर हर्डल्स और हाई जंप में चार स्वर्ण पदक जीते। वे इस मीट में लॉन्ग जंप में चांदी और सौ मीटर रिले में कांस्य भी जीतने के बावजूद बड़े अच्छे प्रदर्शन से प्रतिष्ठित हुई। उन्नीस सौ उन्यासी के National Games और उन्नीस सौ अस्सी के नेशनल इंटरस्टेट मीट में भी उन्होंने कई मीट रिकॉर्ड बनाए। सीनियर इंटर कंट्री मीट में उन्नीस सौ इक्यासी में Bangalore उषा ने सौ मीटर में ग्यारह पॉइंट छह सेकंड और दो सौ मीटर में चौबीस पॉइंट आठ सेकंड के समय दर्ज किए, जिससे वह नेशनल रिकॉर्ड बनाई। उन्नीस सौ तिरासी में जमशेदपुर के ओपन नेशनल चैंपियनशिप में वह फिर से दो सौ मीटर का नेशनल रिकॉर्ड बनाई तेईस पॉइंट नौ सेकंड के समय से और चार सौ मीटर में तिरेपन पॉइंट छह सेकंड के समय दर्ज करके नई नेशनल रिकॉर्ड बनाया। उन्नीस सौ तिरासी के कुवैत सिटी में आयोजित एशियाई चैंपियनशिप में वह चार सौ मीटर में स्वर्ण पदक जीती। उन्नीस सौ पचासी जाकर्ता एशियाई चैंपियनशिप में उषा ने छह मेडल जीते, पांच स्वर्ण और एक कांस्य। उन्होंने सौ मीटर में ग्यारह पॉइंट छह चार, दो सौ मीटर में तेईस पॉइंट शून्य शून्य पाँच, चार सौ मीटर में बावन पॉइंट पाँच दो और चार सौ मीटर हर्डल्स में छप्पन पॉइंट छह चार में गोल्ड जीता और इन दोनों को जीतने में केवल पैंतीस मिनट का अंतर था। उनकी पांचवी स्वर्ण जीतने के साथ ही उन्होंने इस प्रक्रिया में इन चैंपियनशिप के इतिहास में एक ही इवेंट में सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड बनाया। खेलों में British athletics coach Jim Alford ने उनके बारे में कहा, उषा एक प्रथम श्रेणी के एथलीट, एक मजबूत प्रतिस्पर्धी और देखने में एक बड़े दर्शक के रूप में एक शानदार धावक हैं। उनमें सारी क्षमता है। सावधान मार्गदर्शन दिया जाए तो वे विश्व क्लास हो सकती हैं।
उन्होंने एशियाई चैंपियनशिप में भारत की सौ मीटर रिले में प्रतिनिधित्व किया, जहां उनकी टीम ने सोने का मेडल जीता और वर्तमान नेशनल रिकॉर्ड बनाया चौवालीस पॉइंट चार तीन सेकंड के समय के साथ। छह जुलाई दो हज़ार बाईस को पूर्व राष्ट्रपति Ram Nath Kovind द्वारा उन्हें rajyasabha के लिए नामित किया गया। इस तरह P T Usha ने भारतीय खेलों के इतिहास में अपने महान करियर के साथ एक अद्वितीय स्थान बनाया और आज भी वे भारतीय खेल और एथलेटिक्स के लिए एक प्रेरणा स्रोत हैं। वर्तमान में वह भारतीय टैलेंट संगठन की समिति के प्रमुख हैं। Subscribe A three Studio and stay tuned.